प्रेंड्स आप देख पा रहे होंगे ये जो कपेश्टर है बुरी तरह से फड़ चुका है बलास्ट हो चुका है इसकी ऐसी हालत क्यों हुई है कैसे हुई है और ये फटने के बाब जूद भी मोटर वर्क कर रही थी चल रही थी लेकिन 100% स्पीड नहीं दे रही थी 60-70 की 60 स्पीड दे रही थी इसके फटने के बाब जूद क्योंकि ये सिर्फ फटा था इसकी जो वायरे हैं अंदर से डिस्कनेक्ट नहीं हुई थी शायद इसी लिए ही हमारा जो फैन है वर्क कर रहा था आगे जानेंगे फ्रेंड्स ये जो कपेश्टर है क्यों फटा है है अलो स्वागत करते हैं आप सभी का एक नमे वीडियो में है जैसके आप देख पा रहे होंगे ये जो कपेश्टर है बुरी तरह से फट चुका है और इसके अंदर का जो मेटेरियल है बाहर आ रहा है तो इसके फटने का कारण रहा होगा क्यों फटा है इसके फटने के कई कारण है तो सबसे पहले हम बात करेंगे फिर जो कपेश्टर है वो आठ्ट एम एफडी का है यानि कि आठ्ट का यह कपेश्टर है टिप कॉन कंपनी का इसके फटने का कारण हम आपको बताएंगे किस परकार से जरूर यह कूलर कमें लगाया गया था कुलर में ज्यादतार जो है चार का पेश्टर यूज होता है लेकिन उसमें जो मोटर थी हाइश्पीड मोटर है इसलिए उसमें आठका यूज किया गया था टार में सब्सक्राइब करें के यह कमेशटर है कि अधुक्राते हैं कि उसकी होते हैं अधुक्ते। कि यह क्यों फटा था चलिए फ्रेंड्स फटा फट से मैं आपको उताता हूं इसके फटने का फ्रेंड्स सबसे फेला कारण तो है कि जो यह कपेश्टर है हो सकता है यह कपेश्टर भी खो चुका था नंबर दो इलेक्ट्रिसिटी कम या ज्यादा आई होगी या फिर जो मोटर है मोटर ने ज्यादा हीट प्रड्यूस की होगी और जो हीटिंग के कारण इसमें से हीटिंग के कारण फट गया होगा या फिर हो सकता है कि जो मोटर है लोड ले रही थी इसके कारण भी यह फट सक यह फ्रेंस चार पाच कारण है जिनके कारण है जो कपेश्टर है हमारा इस तरह से फट सकता है लेकिन यह फटने के बाब जूद भी फट चुका था फिर भी हमारे जो मोटर को वर्क कर रही थी चल रही थी स्टार्टिंग में प्रोब्लम आ रही थी उसको लेकिन वाद में वो नॉर्मल स्पीड पर हो जा रही थी 100 प्रसेंट स्पीड नहीं दे रही थी फिर भी कि तो उसके कारण भी हमारा ऑफर सकता है कि अजे कल जो हमारे खुलर रहे हैं कलम KI में उनुम्हें अ अन्धर अगया ओस्पीड़े मेंba कप को उपर से डाग ड्ग दिया जाता है जब हमारा कॉप की पेश्टर मांने जी को इख हो गया है तो हमारी जो मोटर है वहाड़ए हीटिंग ही होगी और उसकी जो गर्मी है कपेश्टर तक पहुचेगी हमारा कपेश्टर उस कारण से भी फट सकता है और अगर वोल्टेज जादा या कम आती है तो भी हमारा कपेश्टर फट सकता है इसलिए जो पहले कूल राते हैं उनमें सभी में जो मोटर के अंदर कपेश्टर नहीं लगाया जाता था बाहर ही लगाया जाता था डिफरेंट डिफरेंट मोटर में फ्रेंट डिफरेंट कारण हो सकते हैं समर्सिवल में लग हो सकते है तुलूपम्प जो होता है उसमें कोई अलग कारण हो सकता है लेकिन लगभग से 50% सेम ही कारण होंगे तो फ्रेंट्स उम्मिद करता हूँ आज की वीडियो में आपको कुछ नोलिज मिली होगी वीडियो अच्छी ही लगे के तो वडियो को लाइक शेर सॉस्क्राइब जुरूर करें कमें करना ना बूले साक़िगा आने वाली वीडियो रजो यही तोल्डश करेंगे झाल झाल